हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन के babysocks. और देखिए इसको मैंने बिगनर्स के लिए बनाया है, जिसको उल्टा और सीधा बुनना आता है वो इसको इजली बना सकता है। और जीरो से लेके करीब ये डेढ़ दो साल के बच्चे की इजली आ जाएंगे। आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। देखिए यहाँ से लेके आपको राउंड में ये लाइन बना के कंप्लीट करनी है। जितना पैर में आ रहा है उतना आप बना लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं वाइट कलर से फंदे डालूंगी। तो देखिए यहाँ से सिंगल वूल से मैं फंदे ले रही हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। ये देखिए चौदह फंदे डाले हैं और बिल्कुल मैंने लूज फंदे डाले हैं। ये देखिए आप चाहें तो अगर आपका हाथ टाइट चलता है तो आप डबल सिलाई में भी डाल सकते हैं। तो अब देखिए हम इसकी फर्स्ट रो बुनेंगे। ये बिल्कुल इजी है और इसको बिगनर्स भी बना सकते हैं। इसको उल्टा उल्टा बुनना है। देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। ये देखिए अगर आप बड़े बेबी का बनाना चाह रहे हैं तो आप फंदे ज़्यादा ले लें। इसको हम उतार लेंगे, बूल अपने तरफ करेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। अब यहाँ से हम इसको उतारेंगे और बूल अपने तरफ करके इधर से हम उल्टा इसको बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो गांठ स्टिच आ जाएंगे, यानी कि दो रो। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हमने ये दो रो सीधे तरफ बना ली हैं। अब देखिए हम इसको पलट लेंगे तो उल्टे तरफ से हम इसमें कलर को ऐड करेंगे। तो यहाँ से हम देखिए चौथी रो उल्टे तरफ जहाँ से हमने कलर चेंज कर लिया। दो, दो रो हम इधर से बनाएंगे, दो रो उधर से बनाएंगे, चार चार रो बनाते हुए जाएंगे। अब ये देखिए इसको हम इसी में दबाते हुए ले जाएंगे ऐसे।
इधर से हमने ऐसे इसको बना लिया और इस साइड से हम ये फंदा उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए बुल को थोड़ा सा ऐसे करके आगे लाएंगे और यहाँ से हम उल्टा बनाते हुए जाएंगे। ये देखिए ऐसे। अब देखिए इसी को रिपीट करते हुए जाना है। ये चार चार रो हम बनाते हुए जाएंगे। इसको देखिए यहाँ से ऐसे ऊपर के साइड को कर लेंगे ताकि हमें ये अभी ज़रूरत पड़ेगा धागा तो अंदर के साइड आ जाइए। ये देखिए दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। यहाँ से पलट लेंगे और इसको हम उतारेंगे बूल अपने तरफ। यहाँ से हम देखिए, अब देखिए यहाँ पे हमारे पास दो गांठ स्टिच इस पिंक कलर की भी आ गई हैं। ये देखिए ये चार चार रो आपको बनाते हुए जाना है। ऐसे देखिए ये हो गया। ये देखिए अब यहाँ से हम उल्टे तरफ से वापस ये वाइट कलर को ऐड कर लेंगे। तो हम ये देखिए इसको हम थोड़ा टाइट करके रखेंगे, ज़्यादा टाइट नहीं, ताकि फंदा लूज ना पड़े। ये देखिए यहाँ से आप ये देखिए इस तरह से। अब देखिए हम इसी को रिपीट करते हुए इसकी लंबाई पूरी करेंगे, फिर हम आपको आगे का दिखाएंगे इसमें। ये देखिए इस तरह से हमने इसकी लंबाई को पूरा कर लिया। पिंक की हमने देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस रो ये पिंक की हो गई और वाइट की एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। यहाँ पे हमने अभी दो ही रो कंप्लीट किए हैं, एक इधर से और एक उधर से। और देखिए यहाँ से इस साइड में वाइट है तो इस साइड में पिंक होना चाहिए आपका, जो भी कलर आपने लगाया है। अब देखिए यहाँ से हमने ऐसे देखिए इधर भी हम ये दो रो पूरी कर लेंगे।
ये देखिए, और देखिए इसको आप इस तरह से फोल्ड करके नाप सकते हैं। तो यहाँ से लेके इतना ये बेबी के पैर में एड़ी से आप ऐसे करके राउंड में नाप लीजिए, तो आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये चार रो हो गई। तो अब यहाँ से हम बंद कर देंगे सभी फंदे, ऐसे दो का एक करते हुए। इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे हमने ये फंदे बंद कर दिए और इस इसको हम कट करके इस फंदे में से निकाल देंगे, तो यहाँ पे ये लॉक हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमने इसको इधर से बंद कर दिए सभी फंदे। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए सीधा साइड जो है उसको हम अंदर करेंगे और देखिए इस साइड हम ऊपर के साइड रखेंगे और ये सोल के साइड रखेंगे। तो हम यहाँ से देखिए ऐसे यहाँ से हम सिलना स्टार्ट करेंगे। आप चाहें तो इसी बूल से, जो बूल इसमें हमने छोड़ी है इससे ही आप सिल सकते हैं, थोड़ा बड़ा कट करके। ये देखिए अब यहाँ से लेके यहाँ तक हम इसको ऐसे ही सिलेंगे इस तरह से। ये देखिए यहाँ तक हमने सिल दिया। यहाँ पे हम एक बार ऐसे पक्का कर देंगे। इतना हम इसको ऐसे राउंड में सिलेंगे इस तरह से, ताकि यहाँ पे शेप अच्छा आ जाए।
ये देखिए यहाँ तक ऐसे देखिए, ये देखिए इस तरह से यहाँ पे गोलाई अच्छे से आ जाएगी। और हम एक बार और इसको ऐसे टाँक देंगे अच्छे से, यहाँ पे हम ऐसे पक्का कर देंगे। आप देखिए यहाँ से जितने में बच्चे का पैर आ जाए उतना आपको ये यहाँ पे खुला छोड़ना है। तो देखिए हम यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो तक हम इसको खुला छोड़ेंगे और यहाँ से देखिए एक रो हम इसकी भी छोड़ देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हम ऐसे ही इसको करते हुए आएंगे। ऐसे इधर से भी देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ से हम एक रो इसमें से ले लेंगे वाइट वाली में से, और इसको हम ऐसे करके सीधा कर लेंगे। और यहाँ से देखिए इस तरह से हम यहाँ से अच्छे से नॉट लगा देंगे। ये देखिए यहाँ से हम खींचते हुए नॉट लगा देंगे यहाँ पे ऐसे बिल्कुल बंद कर देंगे। आप चाहें तो इसको उल्टे तरफ भी कर सकते हैं नॉट को। ये देखिए इसको हम ऐसे अंदर के साइड करके और ऐसे यहाँ पे हम थोड़ा सा और टक कर देंगे अच्छे से ताकि यहाँ से खुले नहीं। ये देखिए और जितने में देख लीजिए आप ऐसे करके यहाँ से पैर चला जाए बेबी का उतना ही आपको खुला छोड़ना है। और देखिए इस तरह से कितने प्यारा सा बन के कंप्लीट हुआ है। यहाँ पे आप मोती या पॉम पॉम लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ मोती ले रही हूँ, जिसमें से हम देखिए दो तीन चार पाँच और छः, छः वाइट कलर के ले रही हूँ, जिससे देखिए इस तरह से हम यहाँ पे एक इसकी रिंग बना के कंप्लीट करेंगे। ये आप देख लें अपने हिसाब से, इस वाले मोती में हम ऐसे कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये रिंग आ जाएगी और यहाँ से हम ऐसे करके सेंटर में हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए टक भी जाएगी। बीच वाला जो है उसको हम पिंक कलर का ले रहे हैं, आप यहाँ पे बटन भी लगा सकती हैं। ये देखिए वापस हम यहीं पे अंदर के साइड निकाल देंगे। ये देखिए ऐसे।
और एक दो जगह आप चाहें तो और टांग सकती हैं ताकि ये यूज होने पे बच्चे के पैर में ख़राब ना हो, ये निकले नहीं यहाँ से। ये देखिए इस तरह से हमने इसको टांग दिया। अब हम इसको पक्का कर देंगे इस साइड में अच्छे से, ताकि खुले नहीं यहाँ से।